वेलिए हम दोस्तों स्वागत करता है फिर सब को अपनी चैनल में तो गई इस बीड़े के दिन में डिसकास करेंगे बिट्कोइन के बारे में, साथी में हम यह अपड़े डिडि़ेस में बात करेंगे के और क्या मूव्मेंट हमें आने वाले डेड़ में देखने को मिल सकते ह तो फिर आप बिडियो को बिना स्क्रिप्प के पूरा अंडि तक जरूर से देख सकते हो अगर पहली बार चैनल पर विजिट कर रहे होगा और टेलिग्रम चैनल को भी जोइन करना चाहरा हूँ तो लिंक में डेस्क्रिप्शन में अलड़ी डाल दिया हूँ वहाँ से जरूर से जोइन भी कर सकते हो अब इस टेम पर अगर आप देखोगे तो बिटकोई के प्राइस के अंदर हमें ना ही कोई मुवमेंट देखने को मिला है तो इसके पीछे एक ही रिजन है सबसे पहले अगर आप देखोगे तो आप आप 95-90% के आसपास डाउन फॉल देखने को मिल है तो अब इस टाइम पर आपने और मैंने एंट्री लेकर रखी हुई है किसी बी ओल्ट के अंदर तो ऐसे बहुत सारे बड़े वालेट भी होते हैं जो ऑल्ट के अंदर अपना एंट्री बनाकर रखते तो क्या होता है कि जब उनके प्राइस के आसपास कोई एप्रोच कर है सिर्फ या पर जितने भी स्मार्ट मानी जे वही बोटॉम को क्रेइट कर सकते और वही टॉप को भी क्रेइट कर सकते ठीक है तो एग्जक्ली अभी स्टैंप पर क्या हो रहा है कि जितने भी को अगर आप देखो शूशी को देख लो या फिर आएंजी को देख लो या फ आपको ज़रूर से देखने को मिल जाएगा तो आभ इस time पे exactly यहाँ पर क्या है कि Bitcoin के प्राइस के अंदर movement तो उतना नहीं है फिर भी हमें price के अंदर movement देखने को मिल रहा है तो price जो हमें यहाँ पर 16800 के असपास जो trend line है, इसी trend line के असपास हमें price के लिए support देखने को मिल सकता है, इसी support के असपास हमने previously discuss भी करका हुआ है, कि exactly अगर यहाँ पर bitcoin के price नीचे आती है, तो फिर exactly कहाँ पर हमें support देखने को मिलेगा, तो exactly यह जो zone है, इसी zone के असपास हम तो अगर आप टूटेल ही देखोगे तो टूटेल मार्केट का सेंटिमेंट जो है अभी इस टाइम पर बेयारिश है और आने वाले टाइम में यानि कि कल या परसू मुझे सा लग रहा है कि बिटकॉइन के प्राइस के अंदर हमें एक मुव्मेंट देखने को मिल सकता है जो जो कि हमें एक तो यहां पर प्राइस के दर मुवमेंट देखने को मिल सकता है जो कि हमें 18,000 या फिर 17,500 के आसपास बिटकॉइन के प्राइस इसली इन कमिंग डेज हमें देखने को मिल सकता है बाट कुछ भी हो सकता है अगर कोई भी कुछ भी निगेटिव निज प्राइस के अंदर भी एक अचा सा ड्रॉप डॉण हमें देखने को मिल सकता है तो आज के दिन के लिए यहां पर सबसे इंपोर्टेंट क्या होगा कि यह जो ट्रेंड लाइन ही यह सबसे दादा इंपोर्टेंट होगा क्योंकि बीटिस अगर इसी ट्रेंड लाइन के 16,500 के आसपास ठीक है तो इन जोन्स को आपको जरूर से देखनी है और यहां पर इन जोन्स के नीचे अगर प्राइस आती है तो वेलन गुड हमें यहां से प्राइस जो है इसी जोन के आसपास भी देखने को मिल सकता है 16,300 and later on हमें प्राइस के अंदर और भी drop down देखने को मिल सकता है अगर अभी इस टाइम के लिए for now अगर आप किसी भी कोईन के अंदर long way नहीं जा रहे हो अगर आप वेट कर रहे हो कि प्राइस और भी नीचे आ है तो यह आपके लिए भी बहुत ज़दा सही है क्योंकि प्राइस बांस बेक करके तो ऊपर चला जाए अगर मार्केट 18,000 तक भी जाता है तो मैं यह आपको बोल्ड हो यह आपको इपको इपर बाते समझ में आ गई होगी कि एक्जकली बिटकोईन के प्राइस के अंदर क्या मूव्मेंट हमें देखने को मिल सकता है तो चले पर ह अगर आपर शुशी के बार में तो शुशी का प्राइस को टेखो तो शुशी का प्राइस चले है 1.265 के असपास हमें इस तॉशी एक अच्छा खासा मूवमेंट देखने को मिलड़ा है तो शुशी एप्रोच कर रहा है अपना जो मेजर रेजिस्टेंस जोने इसी जोन के आसपास हमें शूशी के प्राइस देखने को मिलड़ा है जो कि यह 1.315 के आसपास अगर शूशी इसी जोन के आसपास अपना सपोर्ट बना लेता है इसको ब्रेक करके तो यहां से हमें प्राइस के अंदर फारधर और भी अच्छा अपड़ मूपमेंट देखने को मिल सकता ह बैट मेरे ही सबसे अगर अब देखोगे तो शूशी के लिए यहां पर multiple times इसी जोन से हमें रिजिस्टन्स से देखने को मिला है jadi सबसे पहले तो हमें यहाँ पर इसी जोन के आसपास एक बार रlaresिस्टेंस देखने को मिला and after एट हमें प्राइस के लिए इसी जोन के आसपास भी multiple times सप足माट बोट जो हमें देखने को मिले है अभी इस टाइम पे शूशी के उपर डिपेंड यही करेगा कि अगर बिटकोइन तो वेल पाफॉम करेगा तो ओवियस सी बात है कि शूशी और बाकर ओड़िस के प्राइस के अंदर में मुव्वेंट देखने को मिलेंगे लाइक अभी इस शूशी के बारे में समझ में आ गया होगा तो चलिए पर हम बात करते हैं तो सुलाना के प्राइस को भी अगर आप देखो के जैसे ही support देखने को मिल सकता है वो मिलेगा somewhere around इसी zone के आसपस ठीक है तो यहाँ पर होगा 13.08 यानि कि आप पकड़ लो कि 13 डॉलर के आसपस हमें solana का price next इसी zone के आसपस देखने को मिल सकता है ठीक है तो solana अगर इसी zone के आसपस अपना support को sustain करता है well and good यहाँ से हमें price के दिखने को मिलेगा अगर इसी zone के आसपस भी sustain नहीं हो पाती है तो हमें price के अंदर और भी drop down देखने को मिलेगा जो कि farther हमें 10 डॉलर and 9 डॉलर के आसपस भी हमें solana का price easily देखने को मिल सकता है तो solana का अगर अब देखोगी तो price pattern को similar kind of हमें यहाँ पर ftx के तरह देखने को मिल रहा है तो अभी इस time के लिए for now मेरे इस अफसे solana के price के अंदर हमें और भी दुरा drop down देखने को मिल सकता है जो कि हमें somewhere around 10 डॉलर के आसपस भी आपको आने वोले time में solana का price देखने को मिलेगा तो हमें market के अंदर crash देखने को मिलेगा तो इसके कारण अगर आप किसी भी coin के अंदर entry ले रहे हो long side के लिए तो मेरे इस अबसे आपको जहाँ पर भी आपका profit होगा से आपको profit ज़रूर से उटा लेनी है क्योंकि कभी भी market के अंदर कुछ भी news निकल के आ सकती है जिसके करान एक ही second में market pump भी हो सकता है और market dump भी हो सकता है ठीक है होप से हो कि आपको या पर इस वीडिये का अंदर details में सब कुछ clear out हो गया होगा बाकि कोई भी dot if you confusion होगा अब मुझे comment section के अंदर भी जरूर से बता सकते हों मिलतें next section informative updates के साथ तब तक के लिए good bye